अस्सलाम वालेकुम, welcome to study circle academy. मेरा नाम है Muhammad Anas और आज से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अब B S mathematics semester 3 की क्लासेस, ऑनलाइन क्लासेस। आज जिसमें हमारा जो कोर्स है वो है calculus - 2 का और calculus - 2 चैप्टर नंबर 9 से स्टार्ट हो रही है और जिसका नाम है Functions Of Several Variables। तो उससे पहले आपने कुछ बातें सुननी है कि आपका जो सी आर है उसने आप सबके नाम और रोल नंबर जो उनसे मुझे ये सेंड करने हैं और आप लोगों की जो सी अटेंडेंस है वो इस तरह से हुआ करेगी कि जो भी बच्चा यूट्यूब पर यहाँ पर इस यूट्यूब पर आकर मेरी वीडियो को देखेगा और वीडियो को देखने के बाद कमेंट सेक्शन में अपना रोल नंबर और नाम मुझे सेंड किया करेगा और उस बच्चे की मैं क्या लगा दूंगा, अटेंडेंस। ठीक है। और जब तक ये ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी आपकी अटेंडेंस यही यूट्यूब चैनल पर वीडियो के कमेंट बॉक्स पर हुआ करेगी। तो चलें चलते हैं अपने कोर्स की तरफ। आ, हमारे चैप्टर का नाम है Functions Of Several Variables। अब देखिए, जैसे calculus 1 के अंदर आप लोगों ने फंक्शन पढ़ा था जो कि सिंगल वेरिएबल पे डिपेंड कर रहा था। आप लोगों ने जो फंक्शन पढ़ा था वो था y equals to f of x type के, और यहाँ पर y जो है single variable, single independent variable पर डिपेंड कर रहा है। X को यहाँ पे कहते थे इंडिपेंडेंट वेरिएबल और y यहाँ पे था डिपेंडेंट वेरिएबल। तो ये था सिंगल वेरिएबल calculus. तो ये था सिंगल वेरिएबल calculus के अंदर जहां पर जो सा डिपेंडेंट वेरिएबल था वो एक ही इंडिपेंडेंट वेरिएबल पर डिपेंड कर रहा था। लेकिन अब जो सा हमारा कोर्स है वो इस तरह इस टाइप का होगा कि कोई एक फंक्शन z होगा वो x और y दो इंडिपेंडेंट फंक्शंस पर डिपेंड कर रहा होगा। ठीक है, x जो सा इस वक्त दो इंडिपेंडेंट वेरिएबल x और y पर डिपेंड कर रहा होगा। इसके अलावा हो सकता है कि जो z है या फॉर एग्जांपल हम लोग इसको u कह लेते हैं, वो और एक से ज़्यादा वेरिएबल्स पर भी डिपेंड कर सकता है। तो इसलिए हम लोग कहते हैं कि ये जो सा फंक्शन है ये है Functions Of Several Variables। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है एक डेफिनेशन से। डेफिनेशन का नाम है homogeneous function. अच्छा, homogeneous function कौन से होंगे? अब आपने बात ध्यान से सुननी है। इसकी एक डेफिनेशन भी बुक में लिखी है, मैं वो भी करवाता हूँ। उसके अलावा आपने सुनना है homogeneous function ऐसे फंक्शंस को कहते हैं जिसमें हर टर्म की डिग्री, हर टर्म की डिग्री जो सी है वो सेम होगी। ठीक है, homogeneous function कौन से फंक्शन हुए जिसमें हर एक टर्म की जो सी डिग्री है वो सेम होगी। अब फॉर एग्जांपल मैं एग्जांपल से आपको समझाता हूँ। जैसे मैंने लिखा है x square plus x y plus y square equals to zero, for example ये है। तो इस टर्म की डिग्री कितनी है, 2, इस टर्म की डिग्री कितनी है, 2, इस टर्म की डिग्री कितनी है, 2। तो हम लोग कह सकते हैं ये फंक्शन कौन सा है, ये फ-, ये फंक्शन कौन सा है, homogeneous function है।
जैसे इसके अलावा मैंने एक फंक्शन लिखा x square plus y square over x plus y, और ये भी एक homogeneous function है। इसकी डिग्री किस तरह से फाइंड करनी है, देखो आ, मैं स्टार्टिंग में ही आपको बता देता हूँ। तो देखिए इसकी डिग्री किस तरह से फाइंड करनी है। जैसे आपको पता है कि वेरिएबल की जो सी पावर होती हैं वो होती है हमारे पास क्या, डिग्री। यहाँ पे ये एक पूरी टर्म है, इसकी डिग्री कितनी है, तो आपने क्या करना है, ऊपर वाली टर्म में से x की हाईएस्ट पावर को कॉमन निकाल लेना। देखो x की हाईएस्ट पावर थी टू, मैंने कॉमन निकाल लिया, तो अंदर क्या आएगा one plus y over x की पावर टू ऑल ओवर। नीचे से भी x की हाईएस्ट पावर आपने कॉमन निकाल लेनी है और नीचे हाईएस्ट पावर कितनी है x, तो यहाँ पे आएगा one plus y over x। और ये कैंसिल होने के बाद क्या आंसर आएगा हमारे पास, ये एक इससे कैंसिल हुआ तो x की ये पावर आ गई वन, तो one plus y over x whole square all over one plus y over x. तो डिग्री, डिग्री क्या हुई, जो x की पावर होगी ना, यहाँ पे जो x की पावर होगी उसको कहेंगे degree of this, of this function, degree of this function. आप कह सकते हो कि ये f ऑफ एक्स वाई है, तो इस फंक्शन की डिग्री कितनी हुई, जितनी x की जो सी है सॉल्व करने के बाद पावर आएगी। तो इसकी इस केस में इस फंक्शन की डिग्री कितनी हुई, वन। तो चलते हैं इस homogeneous function की डेफिनेशन की तरफ और फिर मैं आपको समझाता हूं कि homogeneous function आपने निकालने किस तरह। तो देखिए जी, homogeneous function की डेफिनेशन क्या कहती है, a function f defined by, ये ये एक फंक्शन ऑफ सेवरल वेरिएबल है, ये एक you function है जो x y z और इससे भी ज्यादा वेरिएबल्स पर डिपेंड कर रहा है। Of any number of variables, एक से ज्यादा भी वेरिएबल्स हो सकते हैं, is said to be homogeneous, वो homogeneous function कहलाएगा ऑफ डिग्री एन, उसकी डिग्री कितनी होगी एन। अब देखो वो क्राइटेरिया बना रहा है, इन दीज वेरिएबल, इस इन वेरिएबल के अंदर वो जो सा फंक्शन है वो होमोजीनियस कहलाएगा अगर मैं एक नॉन जीरो नंबर टी को उसके वेरिएबल, हर एक वेरिएबल के साथ मल्टीप्लाई करवाऊं और मल्टीप्लाई करवाने के बाद टी जो सा वो कॉमन निकल सके, टी जो सा वो कॉमन निकल सके विद सम पावर, जो उसकी वो पावर होगी ना उसको कहेंगे डिग्री। कहता है with any number t which is not equal to zero result in the multiplication of a function by t की पावर एन। तो कहता है एक फंक्शन होमोजीनियस कहलाएगा, एक फंक्शन होमोजीनियस कहलाएगा अगर आप उसके हर एक वेरिएबल एक्स वाई जेड को तो आप लोग टी से मल्टीप्लाई करवाओ और मल्टीप्लाई करवाने के बाद अगर उस फंक्शन को टी की पावर में सेपरेट लिखा जा सकता है, टी की पावर में क्या लिखा जाता है, सेपरेट लिखा जाता है, तो उस फंक्शन को हम लोग कहेंगे ये क्या है, होमोजीनियस। और जो टी की पावर सेपरेट करने के बाद आएगी उसको कहेंगे डिग्री। अब देखो जैसे मैंने एग्जाम्पल दी थी आपको, मैंने कहा था x square plus y square और x plus x plus y, एक homogeneous function है और ऑफ टू वेरिएबल्स। अब क्या कहता है, आपने हर एक वेरिएबल को t से मल्टीप्लाई करवा देना, तो मैंने करवा दिया। ये डेफिनेशन ये कहती है हर एक वेरिएबल को t से मल्टीप्लाई करवाना। यहाँ पे भी आप t से मल्टीप्लाई करवाओ, हर एक वेरिएबल को t से मल्टीप्लाई करवा रहा हूँ, जहाँ जहाँ पे x है वहाँ पे भी टी एक्स और जहाँ जहाँ पे y है वहाँ पे भी टी वाई। अब देखो यहाँ से t की पावर आ रही है टी स्क्वायर और यहाँ से एक्स स्क्वायर और यहाँ से आ रही है t square y square all over t into x plus y. आप ऊपर से भी टी स्क्वायर कॉमन निकाल सकते हो, तो x square plus y square over t into x plus y. अब आप इसको कैंसिल करोगे तो क्या निकलेगा, t into x square plus y square all over x plus y. और ये क्या है, ये सारी चीज़ क्या थी, ओरिजिनल फंक्शन। आप इसको कह सकते हो ये क्या है ये। तो ये जो अगर आपने t को सेपरेट कर दिया इस फंक्शन में, हर एक वेरिएबल को t से मल्टीप्लाई करवाने के बाद t को सेपरेट कर दिया, तो ये फंक्शन क्या कहलाएगा, homogeneous function. और उस t की जो पावर होगी उसको कहेंगे ये क्या है, degree of this homogeneous function. समझ लगी? ठीक है। अच्छा, कुछ क्वेश्चन होंगे, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने लिखा है z equals to sine inverse arc sine x square plus y square over x plus y. क्या ये होमोजीनियस है कि नहीं है? देखो z को मैं लिख सकता हूं f ऑफ एक्स वाई और यहां पे आया sine inverse x square plus y square all over x plus y. तो डेफिनेशन ये कहती है जहां जहां पे x है उसको टी एक्स कर दो, जहां जहां पे y है उसको टी वाई कर दो। तो यहाँ पे आएगा f of t x, f of t y, क्या आएगा साइन इनवर्स, यहाँ से क्या आएगा टी स्क्वायर ऊपर से कॉमन आएगा, आप कर सकते हैं, plus y square all over t common आएगा तो एक्स प्लस वाई। देखो यहाँ पे क्या आंसर आया, sine inverse t x square plus y square over x plus y. तो क्या आप इस टी को इस साइन इनवर्स से बाहर निकाल सकते हो? क्या आप इस टी को इस साइन इनवर्स से बाहर निकाल सकते हो? आप कभी भी, आप कभी भी इस तरह लिखा हो कि sine inverse two x for example, तो क्या आप इस टू को बाहर निकाल सकते हो? कभी भी नहीं निकाल सकते, क्योंकि ये इसकी डोमेन को शो कर रहा है। ये फंक्शन होमोजीनियस ना हो सका क्योंकि आपने टी को यहां से सेपरेट नहीं कर सकते, टी टाइम्स फंक्शन दोबारा नहीं बन सकता। देखो यहाँ पे क्या बना था, टी टाइम्स दोबारा से ये वाला फंक्शन, ये इसी तरह से यहाँ पे टी टाइम्स दोबारा से साइन इनवर्स ये वाला फंक्शन नहीं बन रहा, तो ये फंक्शन होमोजीनियस नहीं है। अच्छा, homogeneous function का एक और क्राइटेरिया, उसको आपने देखना है। homogeneous function की एक ये डेफिनेशन है और एक और क्राइटेरिया है, उसको जरा आपने देखना है कि देखो f of t x, f of t y, f of t z, इस तरह सिलसिला चलता जा रहा है। तो ये क्या आना चाहिए था, ये होमो, ये फंक्शन होमोजीनियस कहलाएगा, ये होमो, ये फंक्शन होमोजीनियस कहलाएगा अगर मैं t की पावर n बाहर निकाल सकूं तो अंदर क्या आएगा f of x y z और जितने भी आगे वेरिएबल्स हैं। अगर मैं यहाँ पर इफ़ अगर मैं t को टेक कर लेता हूँ वन ओवर एक्स, फर्ज करो मैं t को वन ओवर एक्स ले लेता हूँ, तो क्या क्या यहाँ पे बनेगा देखो, जहाँ जहाँ पे t है वहाँ पे वन ओवर एक्स, तो यहाँ पे वन ओवर एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल, तो यहाँ पे आएगा वन, यहाँ पे आएगा वाई ओवर एक्स, यहाँ पे आएगा जेड ओवर एक्स, और इस तरह सिलसिला चलता जाएगा। और यहाँ पे आया वन ओवर एक्स की पावर एन, और यहाँ पे क्या आएगा f of x y z, इस तरह सिलसिला चलता जाएगा। अगर मैं इस अगर मैं इस एक्स पावर एन को इधर मल्टीप्लाई करवा दूँ तो क्या आएगा देखो, f of x y z equals to x power n, f of one plus f of one y over x z over x, इस तरह सिलसिला चलता जाएगा। देखो इस इस फंक्शन को मैं एक और फंक्शन लेट कर लेता हूँ। देखो यहाँ पर कुछ भी वेरिएबल नहीं नजर आ रहा, ठीक है, ये कांस्टेंट है, यहाँ से वेरिएबल स्टार्ट हो रहे हैं, तो मैं एक और फंक्शन इसको लेट कर लेता हूँ g of y over x z over x, इस तरह सिलसिला चलता जाएगा। देखो ये वाला फंक्शन मैंने साबित करना था कि होमोजीनियस है, मैंने मैंने साबित करना था कि ये वाला फंक्शन होमोजीनियस है। तो homogeneous function का एक और क्राइटेरिया क्या है कि जहां जहां पे x है आप उसकी हाईएस्ट पावर को क्या करो, कॉमन निकाल लो, और कॉमन निकालने के बाद चाहे वो न्यूमिनेटर में चाहे वो डिनोमिनेटर में है, और कॉमन निकालने के बाद कुछ कैंसिलेशन होंगी पावर्स, तो वो जो पावर आएगी x की, यहाँ पे x की पावर कितनी आई है n, तो वो कहलाएगी homogeneous function की क्या डिग्री। एक क्वेश्चन करते हैं, जैसा कि क्वेश्चन है f of x f of x y equals to under root x plus under root y over x square plus y square. तो मुझे इस इस फंक्शन की डिग्री निकालनी है। ये होमोजीनियस तो है, तो ये क्राइटेरिया हमें कहता है कि x की हाईएस्ट पावर को आप कॉमन निकालो। देखो यहाँ पे x की पावर कितनी है, one by two plus y की पावर वन बाई टू और x square plus y square. तो न्यूमिनेटर में x की हाईएस्ट पावर कितनी है, वन बाई टू, कॉमन निकाल ली, यहाँ पे आया one plus y over x की पावर वन बाई टू, और नीचे भी x की हाईएस्ट पावर को कॉमन निकाल लो तो क्या आएगा, one plus y over x whole square. तो देखो इसको ऊपर ले जाओ तो क्या बनेगा, x की power one by two minus two, और यहाँ पे क्या बनेगा, one plus y over x की power one by two all over one plus y over x whole square. तो लो जी इसको सॉल्व कर लो, तो टू टू ज़ार फोर, तो x की पावर कितनी आई, माइनस थ्री बाई टू, ठीक है ना। तो यहाँ पे यहाँ पे ये वाली चीज़ one plus y over x one by two और one plus y over x whole square. तो ये एक फंक्शन होमोजीनियस था और इसकी डिग्री किस तरह से निकालनी है, न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर में से x की हाईएस्ट पावर को कॉमन निकाला और यहाँ पे x की जो सी डिग्री आई है ये degree of this homogeneous function है। तो उम्मीद है इस homogeneous function की आपको समझ लगी है। आगे एक बहुत ही मशहूर थ्योरम है इस एक्सरसाइज में जो सा इस्तेमाल होने लगा वो है eulers theorem. देखो ऑयलर को आप पूरे इस पूरे आठ सेमेस्टर के अंदर बार बार इसका नाम सुनेंगे, ये मैथमेटिकल सुपर हीरो है, इसने मैथ की हर ब्रांच के अंदर काम किया हुआ है। बहरहाल आप इसका पहला थ्योरम पढ़े हैं, थ्योरम का नाम है eulers theorem.
उसको देखते हैं और फिर उसको प्रूफ करते हैं। तो ये जी ऑयलर थ्योरम। ऑयलर थ्योरम क्या है कि एक फंक्शन u है, एक फंक्शन u है जो कि होमोजीनियस है। तो सबसे पहले बात क्या पता चली कि ऑयलर थ्योरम इस्तेमाल होता है किन फंक्शंस पर, जो कि homogeneous functions हैं। Then this relation is satisfied. ये क्या है कि u को x के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफरेंशिएट करो और उसको x से मल्टीप्लाई करवाओ, फिर u को y के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफरेंशिएट करो और उसको y से मल्टीप्लाई करवाओ, वो आंसर निकलेगा डिग्री। ये n क्या है, degree of this this homogeneous function. तो क्या आएगा, degree times this homogeneous function. क्या है, आपने x के u को x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करके x से मल्टीप्लाई करवाना है, y को u को y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करके पार्शियली डिफरेंशिएट करके y से मल्टीप्लाई करवाना है और फिर ऐड करना है। तो इसका आंसर क्या आएगा, ये n क्या है, डिग्री, डिग्री ऑफ u। जो भी डिग्री होगी उसको उस फंक्शन से मल्टीप्लाई करवा दो तो दोनों साइड जो है वो क्या हो जाएंगी, सेटिस्फाई हो जाएंगी। तो देखो इसको प्रूफ करते हैं। तो देखिए अभी मैंने आपको बताया कि अगर कोई function f of x y homogeneous है तो आप इसको किस फॉर्मेट में लिख सकते हो, आप इसमें x की पावर को कॉमन निकाल सकते हो और तो g एक फंक्शन आएगा जो कि y ओवर x का होगा। मैंने अभी जब homogeneous function का क्राइटेरिया करवाया था तो इस चीज़ को मैंने निकाल के भी दिखाया था आपको कि अगर ये एक homogeneous function है तो आप इसकी ये फॉर्मेट बना सकते हो। और ये ही हमारे पास क्या है, u। तो कहता है इसको पार्शियली डिफरेंशिएट करो विद रिस्पेक्ट टू x। तो देखो जब मैंने इसको with respect to x differentiate किया तो यहाँ पे दो फंक्शंस की मल्टीप्लिकेशन है, तो क्या आएगा, तो आपको प्रोडक्ट रूल का पता है। प्रोडक्ट रूल क्या कहता है, पहले का Derivative पावर पीछे पावर में से एक माइनस फर्दर Derivative पावर को छोड़ के पहले का Derivative दूसरा फंक्शन वैसे ही y over x प्लस पहला फंक्शन वैसे ही दूसरे का Derivative. अब यहाँ पे आपने बात ध्यान से सुननी है, g यहाँ पे क्या है, आर्बिट्रेरी, आर्बिट्रेरी फंक्शन। G यहाँ पे क्या आर्बिट्रेरी फंक्शन है, ये जो भी फंक्शन होगा इसका Derivative आ जाएगा y ओवर x, ठीक है। जो भी, मुझे नहीं पता ये कौन सा फंक्शन है, ये जो भी फंक्शन होगा उसका Derivative आ जाएगा और फर्दर इसकी डोमेन का Derivative. तो x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहा हूं तो y तो कांस्टेंट ट्रीट होगा और x का Derivative क्या आएगा, वन ओवर x का Derivative क्या आएगा, minus one over x square. देखो ना, अगर लिखा है partial over partial x g of y over x, तो g यहाँ पे क्या है, एक आर्बिट्रेरी फंक्शन है, तो इसका differentiation कैसे होगी विद रिस्पेक्ट टू x, कि g का तो कोई भी फंक्शन होगा उसका Derivative x के रिस्पेक्ट में और फर्श और फर्दर इसकी डोमेन का Derivative. तो देखो पार्शियल Derivative क्या करता है, आपने पार्शियल Derivative पढ़ा होगा। पार्शियल Derivative अगर विद रिस्पेक्ट टू x है तो y आ, क्या कंसीडर होगा, कांस्टेंट। अगर आप पार्शियल डिफरेंशिएट कर रहे हो x के रिस्पेक्ट में तो y, z और बाकी जितने भी variables हैं वो कांस्टेंट ट्रीट होंगे, सिर्फ x as a variable consider होगा। तो देखो यहाँ पे y कांस्टेंट है, ये वैसे ही आएगा, और x का वन ओवर x का Derivative क्या होता है, minus one over x square, ठीक है ना। आपने ये पढ़ा था d over d x of one over x, ये किसके इक्वल होता है, minus one over x square. इसका power rule लगा के ये निकल सकता है।
ठीक है, यहाँ तक आपको मेरे ख्याल से समझ लग गई है। यहाँ पे क्या आएगा, x की power n minus one g of y over x plus यहाँ पे देखो x की पावर कितनी है n और एक x की पावर टू, ये ऊपर जाएगी तो x की पावर कितनी हो जाएगी n माइनस टू, और यहाँ पे माइनस वाई भी है, ये वाला माइनस वाई और g dash y over x। कहता है जब पार्शियली डिफरेंशिएट करना है ना x के रिस्पेक्ट में तो उसको x से मल्टीप्लाई करवा दो, तो यहाँ पे मैं x से मल्टीप्लाई करवा देता हूँ तो क्या आएगा x partial u over partial x equals to n x की पावर n, देखो यहाँ पे एक n माइनस वन था तो यहाँ पे एक x ने भी आना था, और g of y over x minus इस x ने इससे भी मल्टीप्लाई होना, तो y x power n minus two into x और g of y over x, ये वाला x जो बाहर मल्टीप्लाई करवा रहा हूँ वो वाला है, तो यहाँ पे आएगा n, x की पावर कितनी आ जाएगी, देखो पावर से अगर बेस सेम हो तो पावर्स क्या हो जाती हैं ऐड, तो n minus one plus one कितना आएगा n y over x minus y, x की पावर कितनी आ जाएगी n minus two plus one, तो n minus n minus one g dash of y over x। अब देखो इसको इसको कह दो इक्वेशन नंबर वन। अब इसी u को इसी u को मैं दोबारा से डिफरेंशिएट कर रहा हूँ विद रिस्पेक्ट टू y, तो क्या आएगा partial u over partial y। अब देखो क्या आएगा, x अब कंसीडर होगा, देखो मैं पार्शियली डिफरेंशिएट कर रहा हूँ विद रिस्पेक्ट टू y, तो x जो है वो कंसीडर होगा क्या कांस्टेंट, तो कांस्टेंट की कोई भी differentiation नहीं होगी, ये बेचारा ये बेचारा वैसे ही आएगा, और g की differentiation with respect to y क्या आएगी y ओवर x, और फर्दर domain का Derivative, domain का Derivative आपने करना है विद रिस्पेक्ट टू सिर्फ y, तो y का Derivative वन और वन ओवर x वैसे ही। तो यहाँ पे क्या आएगा x पावर n और ये एक पावर ऊपर जाएगी तो क्या x power minus one g dash of y of g dash of y over x, तो क्या आएगा x power n minus one power same base same power add y over x। तो कहते हैं जब आपने मल्टीप्लाई करवा लेना, जब आपने पार्शियल डिफरेंशिएट कर लेना विद रिस्पेक्ट टू वाई, तो उसको y से मल्टीप्लाई करवा दो। तो देखो मैं y से मल्टीप्लाई करवा देता हूँ तो क्या आएगा y partial u over partial y equals to y, इधर भी मल्टीप्लाई होगा x n minus one g dash y over x, इसको कह दो इक्वेशन नंबर टू। कहते हैं जब आप ये दोनों चीज़ें निकालोगे तो इनको ऐड कर दो, तो देखो अब मैं इसको ऐड करने लगा हूँ, एडिंग वन एंड टू, वन और टू को मैं ऐड करता हूँ तो देखो क्या आएगा, यहाँ पे पड़ा हुआ है x partial u over partial x, तो क्या आएगा x partial u over partial x plus y partial u over partial y equals to ये वाली सारी चीज़ n x power n y g of y over x minus y x power n minus one g dash of y over x plus ये वाली चीज़ n minus one g dash of y over x। तो देखो कुछ कैंसिल हो रहा है, ये वाली चीज़ और ये वाली चीज़ आपस में कैंसिल हो गई, तो बाकी क्या बचा, बाकी बचा n x power n g of y over x। अब देखो X power n g of y over x, तो ये भी लिखा हुआ है और ये भी लिखा है, और ये किसके इक्वल है, यू के, तो आप लिख सकते हो ये सारा यू है, तो क्या आया x partial u over partial x plus y partial u over partial y equals to n u. और एन यहाँ पे क्या था, एन यहाँ पे क्या था, degree of this homogeneous function. तो यहाँ से uh, मैंने प्रूफ किया ऑयलर थ्योरम को, और uh, अब चलते हैं इसके क्वेश्चंस की तरफ। तो देखें पहला क्वेश्चन क्या है। चलिए जो क्वेश्चन कहता है verify the Euler theorem for u equals to arc sine x over y plus arc tan y over x. अब देखो uh, जैसे मैंने आपको बताया था कि अगर एक फंक्शन लिखा है f of x y equals to sine inverse, for example sine inverse x square plus y square over x plus y for example, तो क्या ये फंक्शन होमोजीनियस है कि नहीं है? तो होमोजीनियस है कि नहीं, आपने क्या करना होता था कि इसके वेरिएबल इसके वेरिएबल्स को आपने टी से मल्टीप्लाई करवाना होता था और उसके बाद टी को कॉमन निकालना है, न्यूमिनेटर में से डिनोमिनेटर में से टी को कॉमन निकालना है, और आप उस टी की पावर को t with some power times this function अगर दोबारा आ जाए तो हम कहेंगे ये क्या है, homogeneous function है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे टी की मल्टीप्लीकेशन करवाता हूँ तो क्या आएगा, t x t y equals to sine inverse, यहाँ पे आया टी उसके ऊपर से कॉमन आएगा, ठीक है ना, टी से मल्टीप्लाई करवा रहा हूँ दोनों दोनों वेरिएबल्स को, तो नीचे टी आया एक्स प्लस वाई, तो क्या आएगा sine inverse sine inverse t sine inverse t x square plus y square over x plus y. तो ये फंक्शन होमोजीनियस नहीं है क्योंकि ये नॉट इक्वल है t times sine inverse sine inverse x square plus y square over x plus y के। अगर ये इस तरह लिखा जा सकता, अगर ये वाला फंक्शन इस तरह लिखा जा सकता तो ये होमोजीनियस हो जाता। अच्छा ये क्यों नहीं इस तरह लिखा जा सकता? देखो अगर मैंने लिखा है sine sine inverse two x, अगर फॉर एग्जांपल मैंने ये लिखा है y equals to for example, तो क्या आप इस टू को बाहर लिख सकते हो? आप इस, इस तरह इसको लिख सकते हो टू साइन इनवर्स एक्स। क्यों नहीं लिख सकते इस तरह? क्योंकि ये जो टू एक्स है ना ये इसकी डोमेन में स्टक हुआ पड़ा है। इसी तरह से ये टी इसकी डोमेन में स्टक हुआ पड़ा है, आप इस टी को बाहर नहीं लिख सकते। तो homogeneous function की डेफिनेशन क्या थी कि आप टी की कुछ पावर को उस पूरे फंक्शन के साथ अगर मल्टीप्लाई करवा सकते हो तो वो वाला फंक्शन क्या बन जाएगा, homogeneous function. तो क्वेश्चन ये राइज होता है कि क्या ये वाला फंक्शन होमोजीनियस है, क्या ये वाला फंक्शन होमोजीनियस है कि नहीं है। तो देखो अगर मैं इसकी वेरिएबल्स को टी से मल्टीप्लाई करवाता हूँ तो देखो अलहदा देखो sine arc sine x over y, अगर मैं यहाँ पे टी की मल्टीप्लिकेशन करवाता हूँ, ऊपर भी टी एक्स आया नीचे भी टी एक्स आया, तो टी तो टी से कैंसिल हो गया, तो दोबारा से क्या आ गया arc sine x over y. या आप दूसरे लफ्जों में कह सकते हो, आप ये कह सकते हो कि ये आर्क साइन टी की पावर जीरो एक्स ओवर वाई, आप इस तरह इसको कह सकते हो, या आप इसको भी इस तरह लिख सकते हो टी की पावर जीरो।
आप यहाँ पे टी की पावर ज़ीरो रखो वो भी वन है, टी की पावर ज़ीरो यहाँ पे रखो वो भी वन है। तो आपने टी की सम पावर के साथ इसको अलहदा कर दिया, तो ये वाला फंक्शन क्या हो गया, homogeneous function हो गया। अब इसी तरह से आप आर्क टेन को भी चेक कर सकते हो, ऊपर टी आया नीचे टी आया, टी से टी कैंसिल, तो टी की पावर कितनी आई, ज़ीरो। तो ये जो सा फंक्शन है ये homogeneous function है ऑफ डिग्री ज़ीरो। तो मैं कह सकता हूँ so by Euler's theorem, Euler theorem हम लोगों को क्या कहता है कि अगर आपको डिग्री का पता चल गया है और वो homogeneous function भी है तो आप लिख सकते हो x partial u over partial x plus y partial u over partial y equals to zero times u, जो भी इसकी डिग्री है। तो ये क्या आंसर आएगा, ज़ीरो। इसको इक्वेशन नंबर कह लो वन। तो ये ऑयलर थ्योरम को पहले हमने प्रूफ किया by the definition of homogeneous function. अब हम लोग पार्शियल Derivative से ऑयलर थ्योरम को प्रूफ करेंगे। तो मैंने सेकेंडली, सेकेंडली मैंने u को पकड़ा, u equals to arc sine x over y plus arc tan y over x, और मुझे क्या निकालना है इसका, इसका मुझे पार्शियल Derivative निकालना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स। सबसे पहले यही तो ऑयलर थ्योरम लिखा हुआ है। तो क्या निकलेगा, one over square root of one minus x over y का whole square into partial derivative further x over y का। देखो अगर आपको पार्शियल Derivative का नहीं पता तो पार्शियल Derivative किस तरह से काम करता है कि अगर आप x के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएट कर रहे हो तो y जो है वो कांस्टेंट हो जाएगा, तो अगर आप y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हो तो x कांस्टेंट हो जाएगा। ठीक है, अगर मैंने फॉर एग्जांपल लिखा है, अगर मैंने लिखा है partial over partial x of x y, तो अब आपने इसको प्रोडक्ट नहीं कंसीडर करना। अगर मैं x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहा हूँ तो y ट्रीट होगा एज ए कांस्टेंट और इसका Derivative क्या निकलेगा y, क्योंकि x का Derivative वन है और y कांस्टेंट है, वो बाहर Derivative से बाहर लिख सकते हो आप। यहाँ पे इसको लिख सकते हो partial over partial x of x, तो इसका Derivative क्या आया वन। ठीक है, इसी तरह से यहाँ पे भी अगर पार्शियली डिफरेंशिएट कर रहे हो और फर्दर अगर लिखा है d over d x of a sine inverse of f of x, for example ये फार्मूला मैं आपको बता रहा हूँ, तो ये किसके इक्वल होता है, one over square root of one minus f of x का होल स्क्वायर और फर्दर Derivative इसकी डोमेन का। ये आपने फार्मूला पढ़ा हुआ है ना कि अगर साइन इनवर्स का Derivative क्या होता है, one over square root of one minus domain का स्क्वायर फर्दर Derivative डोमेन का। ठीक है, यहीं पे वो मैंने लगाया, प्लस आर्क टेन का Derivative क्या है, one over one plus domain का स्क्वायर, डोमेन थी वाई ओवर एक्स, इसका स्क्वायर और पार्शियल डिफरेंशिएट इसकी डोमेन का। देखो ना, अगर पार्शियल डिफरेंशिएट कर रहे हो तो पार्शियल Derivative आएगा, अगर ऑर्डिनरी Derivative है तो ऑर्डिनरी Derivative आएगा। तो आप इसको लिख सकते हो one over square root of y square minus x square all over x all over y square.
और यहाँ पर x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हो तो y कांस्टेंट है तो x का Derivative वन और y तो कांस्टेंट है बेचारा, प्लस वन ओवर इसको लिख सकता हूँ y square plus x square plus y square all over x square, LCM ले रहा हूँ। और यहाँ पे x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हो तो y कांस्टेंट है, तो y तो कांस्टेंट है और वन ओवर x का Derivative क्या होता है, one over minus one over x square, power rule, ठीक है ना, power rule लगा रहा हूँ, देखो ना, अगर लिखा है d over d x of one over x, तो आप वन ओवर एक्स को क्या लिख सकते हो, एक्स की पावर माइनस वन, और यहाँ पे power rule लगाओगे तो पावर पीछे, पावर में से एक कम फर्दर Derivative पावर को छोड़ के, वो एक्स का Derivative वन है, तो माइनस वन एक्स की पावर माइनस टू और क्या है minus one over x square, तो वही यहाँ पे लगाया। तो अगर फ्रैक्शन के नीचे फ्रैक्शन है तो इसको मैं ऊपर फेंक सकता हूँ और अंडर रूट से स्क्वायर कैंसिल हुआ तो क्या आया, y over square root of y square minus x square into one over y plus x square over x square plus y square minus y over x square, ठीक है ना, फ्रैक्शन थी मैं बटा उल्टा दिया, ये इससे कैंसिल, ये इससे कैंसिल, तो क्या आंसर आया, one over square root of y square minus x square minus y over x square plus y square. लो जी, यहां तक हमने Derivative निकाला with respect to x, partial derivative. तो कहता है पार्शियल Derivative निकालने के बाद उसको x के साथ मल्टीप्लाई करवाओ, तो मैं x के साथ मल्टीप्लाई करवाता हूँ तो क्या आएगा, देखो x partial u over partial x equals to x over square root of y square minus x square minus x y over x square plus y square. इसको इक्वेशन नंबर कह दो वन। अब देखो मैंने u को डिफरेंशिएट किया partially with respect to x, अब मुझे u को डिफरेंशिएट करना है partially with respect to y। क्या आएगा, ये था x over y plus arc tan y over x। तो इसको मैं डिफरेंशिएट करता हूँ partially with respect to with respect to y, तो देखो क्या आएगा, one over square root of one minus domain का domain का स्क्वायर और फर्दर domain का y के रिस्पेक्ट में derivative partially plus one over one plus arc tan का क्या होता है, one over one plus domain का स्क्वायर और फर्दर Derivative y के रिस्पेक्ट में पार्शियली y ओवर एक्स का। तो देखो क्या आएगा, यहाँ पे मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ पिछले जैसा ही है, तो क्या आएगा y over square root of y square minus x square, और y के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएट करूंगा तो x कांस्टेंट है तो minus x over y square plus यहाँ पे क्या आएगा x square over x square plus y square, और y के रिस्पेक्ट में x कांस्टेंट है तो y का Derivative y के रिस्पेक्ट में वन और वन ओवर x, x यहाँ पे कांस्टेंट था, तो ये y इस एक से गया और यहाँ पे x स्क्वायर, यहाँ पे भी x स्क्वायर से गया, सॉरी यहाँ पर वन ओवर एक्स था तो ये एक गया, एक गया, यहाँ पे partial u over partial y। अब कहता है कि जब आपने partial u over partial y निकाल लिया तो उसको y से मल्टीप्लाई करवा दो, तो यहाँ पे आएगा y partial u over partial y equals to, तो देखो यहाँ पे एक y पड़ा हुआ है तो इसको मैं लिख सकता हूँ माइनस एक्स वाई, ये वाला y ये वाला और वन ओवर ये वाला y, square root of y square minus x square plus x y, ये वाला x और ये वाला y over x square plus y square. तो ये वाला y भी इससे कैंसिल हुआ तो क्या आंसर आया, minus x over square root of y square minus x square plus x y over x square plus y square. इसको कह दो इक्वेशन नंबर टू। अब कहता है जब आपने ये दोनों चीज़ें निकालनी है तो इन दोनों को अब ऐड कर दो। तो देखो मैं इधर ऐड करता हूँ तो क्या आएगा, x partial u over partial x plus y partial u over partial x equals to ये वाली सारी चीज़, यहाँ पे क्या आएगा, x over square root of y square minus x square minus x y over x square plus y square plus ये लिखा हुआ है minus x over square root of y square minus x square और plus x y over x square plus y square. तो ये सब कैंसिल हो गया। ये सब कैंसिल होने के बाद आंसर क्या आया, जीरो। तो x partial u over partial x plus y partial u over partial y का आंसर क्या आया, जीरो। ठीक है, तो एक एक ऑयलर थ्योरम को हम लोगों ने प्रूव किया by homogeneous definition of homogeneous function, और एक हमने पार्शियल Derivative की मदद से ऑयलर थ्योरम को प्रूव किया। दोनों केसेस में इसका आंसर क्या आ रहा है, जीरो। तो this verifies our Euler theorem. तो देखिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, u equals to x power n log y over x। तो कहता है verify the Euler theorem for this question. तो सबसे पहले मुझे ये देखना है कि ये फंक्शन होमोजीनियस है कि नहीं है। अब देखो होमोजीनियस किस तरह से प्रूव करना है, जैसे पिछले क्वेश्चन के अंदर हम लोगों ने किया था। क्या करना होता है आपने, जो जो वेरिएबल है ना, ये लिखा है u of x y equals to x power n natural log of y over x। तो जो जो भी वेरिएबल है उसको आपने t से मल्टीप्लाई करवा देना, जो भी वेरिएबल है उसको आपने t से मल्टीप्लाई करवा देना। और वेरिएबल कौन से, इंडिपेंडेंट वेरिएबल। तो यहाँ पे क्या आएगा, टी एक्स की power n natural log of t y over t x। तो क्या आया, टी की पावर एन बाहर और एक्स पावर एन और नेचुरल लॉग ऑफ ये कैंसिल होने के बाद क्या आया, वाई ओवर एक्स। तो टी पावर एन ये सारी चीज़ क्या है, ये दोबारा से क्या है, यू है, तो आ गया यू ऑफ एक्स वाई। तो u of t x t y आपके पास क्या निकला, टी की power n u of x y। तो यही तो डेफिनेशन ऑफ homogeneous function है कि अगर आप टी की, अगर आप वेरिएबल को टी से मल्टीप्लाई करवाएं तो आप टी की कुछ पावर के साथ फंक्शन को अलग करके लिख सकें। तो लिख दिया मैंने। तो कोई बता सकता है इसकी डिग्री कितनी हुई, जितनी टी की पावर होती है, जितनी टी की पावर होती है। तो यहाँ पे टी की पावर कितनी है, एन, टी की पावर एन है, तो इसकी डिग्री कितनी हुई, एन। तो by Euler's theorem, by Euler's theorem, partial x partial u over partial x plus y partial u over partial y equals to n u. N यहाँ पे डिग्री थी, एन थी तो मैंने एन ही लिख दिया और यू, इसको कह देता हूँ इक्वेशन नंबर वन। यही तो ऑयलर थ्योरम था ना कि इस चीज़ का आंसर हमेशा ये आएगा। इस चीज़ को मैंने प्रूफ किया है by the definition of homogeneous function. अब इस चीज़ को प्रूफ करने लगा हूँ, वो क्या है कि जो u है ना, u equals to x power n natural log of y over x, इसको पहले पार्शियली डिफ्रेंशिएट करो x के रिस्पेक्ट में, तो क्या आएगा, देखो ये भी function ऑफ x है, ये भी function ऑफ x है, तो दरमियान में प्रोडक्ट है, तो कौन सा रूल लगेगा, प्रोडक्ट रूल। तो क्या कहता है, पहला function वैसे ही दूसरे का Derivative. लॉग का Derivative क्या होता है, देखो लिखा हुआ है y equals to log x, log f of x for example, तो इसका जो सा Derivative है d y over d x का निकलेगा, लॉग अपनी जो argument है उसको नीचे फेंक देता है, जो भी यहाँ पे लिखा होगा उसको नीचे फेंक देना है, और फर्दर और फर्दर जो से domain जो नीचे फेंका ना उसका Derivative. तो इसी तरह से लॉग ने क्या करना है, अपने argument को नीचे फेंक देना है और फर्दर argument का x के रिस्पेक्ट में क्या हो जाएगा, Derivative. लो जी, ये पहला प्लस ये पहला वैसे ही दूसरे का Derivative प्लस दूसरा वैसे ही पहले का Derivative. पहला क्या एक्स पावर एन, तो ये तो power rule लग जाएगा, पावर पीछे, पावर में से एक माइनस फर्दर Derivative पावर को छोड़ दे, तो क्या आएगा एक्स पावर एन, और ये एक्स ऊपर जाकर यहाँ पे एक्स फ्रैक्शन में पड़ा है, फ्रैक्शन के नीचे फ्रैक्शन है, तो आप इसको लिख सकते हो एक्स ओवर वाई, और यहाँ पे एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएट हो रहा है तो वाई कांस्टेंट है, तो minus y over x square, और ठीक है ना, वन ओवर एक्स का माइनस वन ओवर एक्स का derivative plus n x power n minus one natural log of y over x. लो जी, यहाँ पे बना x की power n minus n plus one, ये प्लस वन और ये टू ऊपर जाएगी तो कितना आया माइनस टू, और ये वाई वाई से कैंसिल तो क्या आया minus plus n x power n minus one natural log of y over x. तो क्या आया माइनस एक्स एन की power minus one plus n x power n minus one natural log of y over x. इसको कह दो इक्वेशन नंबर क्या है वन। तो कहता है जब आपने partial u over partial x निकाल लिया, इसको एक्स के साथ मल्टीप्लाई करवा दो, तो करवा दो एक्स के साथ मल्टीप्लाई, तो क्या आएगा partial u over partial x minus x n minus one times x plus n x power n minus one times x natural log of y over x. तो आप इसको लिख सकते हो माइनस एक्स पावर, इसकी पावर वन थी तो पावर ऐड होगी तो कितनी आई n, plus n x power कितनी आई n natural log of y over x. इसको कह दो इक्वेशन नंबर क्या है ये वन है। ये था x partial u over partial x. Now इस u को पार्शियली डिफरेंशिएट करो विद रिस्पेक्ट टू y, तो क्या आएगा partial u over partial y क्या निकलेगा। देखो अब ये फंक्शन x का है तो ये क्या कंसिडर होगा, कांस्टेंट, तो सिर्फ Derivative इस पे अप्लाई होगा, तो क्या आएगा x पावर n। और नेचुरल लॉग की ये प्रॉपर्टी है कि जब उस पर Derivative अप्लाई करोगे तो अपने, अपने argument को क्या करता है, नीचे फेंक देता है, और फर्दर argument का y के रिस्पेक्ट में क्या Derivative, तो क्या आएगा x पावर n, तो यहाँ पे आएगा x ओवर y, और y के रिस्पेक्ट में क्या आएगा वन ओवर x, तो कितना आया x power n plus one minus one over y, ठीक है ना। यहाँ पे वन था, ऊपर जाके माइनस वन, तो ये कैंसिल हुआ, तो कितना आया x power n over y। तो कहते हैं जब आपने पार्शियल u over partial y निकाल लिया तो उसको आप y से मल्टीप्लाई करवा दो, तो क्या, क्या आएगा partial u over partial y equals to y x power n over y, तो y से y कैंसिल, तो कितना आया x पावर n। इसको कह दो इक्वेशन नंबर ये क्या है टू है। अब मुझे ऐड करना है, तो देखो इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू को मैं ऐड करता हूँ तो क्या आएगा x partial u over partial x plus y partial u over partial y equals to, यहाँ पे लिखा है minus x power n plus n x power n natural log of y over x, और प्लस करना मैंने ये वाली चीज़ प्लस एक्स पावर एन, तो ये और ये आपस में कैंसिल, तो क्या आया n x power n natural log of y over x. तो x power n natural log of y over x क्या था, u था, u था, तो इसकी जगह आप लगा दो u, तो x partial u over partial x plus y partial u over partial y, ये किसके इक्वल आया एन यू के। तो एक हम लोगों ने बाय डेफिनेशन इसको एन यू के इक्वल प्रूफ किया और एक by the, by the partial derivative हमने इसको एन यू के इक्वल प्रूफ किया। तो this verifies our Euler theorem.